नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Kalam global coaching classes fatehpur Shekhawati में। हमें उम्मीद है आपका सहयोग और प्यार हमें यूं ही मिलता रहे और यूं ही कक्षाओं के साथ जुड़े रहें। लेकिन आप हमारे चैनल को subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा लड़कों को शेयर करें ताकि दूर दराज में रहने वाले सभी बच्चों के पास में कक्षाएं पहुंचती रहें और सबको लाभ मिलता रहे। आज की क्लास का अपना टॉपिक है, हम जालौर के चौहान वंश के बारे में पढ़ रहे थे। जालौर के चौहान वंश का सबसे अंतिम और सबसे महान शासक कान्हडदेव चौहान। कान्हडदेव चौहान जिसका शासनकाल था 1305 से 1311 ईस्वी तक। ये कान्हडदेव चौहान जालौर के सामंत सिंह, जो सामंत सिंह नामक जो शासक था, उस सामंत सिंह का पुत्र था। जब सामंत सिंह ने अपने जीते जी ही कान्हडदेव को योग्य समझ करके कान्हडदेव को जालौर का शासक नियुक्त कर दिया था। अब जो कान्हडदेव है ये शासक बनता है तो उस टाइम पर दिल्ली सल्तनत, जो दिल्ली सल्तनत है उसके अंदर एक बहुत बड़ी क्रांति आती है। उसके समय दिल्ली सल्तनत का साम्राज्यवादी शासक था अलाउद्दीन खिलजी, और खिलजी एक महत्वाकांक्षी शासक था। उसने रणथंभौर और चित्तौड़ जैसे महत्वपूर्ण दुर्गों के ऊपर उसने विजय हासिल कर ली थी। अर्थात हम कह सकते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी का वो भारत विजय अभियान था। अब उसका अभियान जालौर की तरफ आता है। जालौर को जीतने के लिए खिलजी है वो आता है। अब अलाउद्दीन खिलजी जालौर को क्यों जीतना चाहता था, उसने जालौर पर आक्रमण क्यों किया, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब महत्वपूर्ण प्रश्नों में भी इतिहासकारों में अलग-अलग सामंजस्य, अलग-अलग बातें हैं उसकी, जो मैं बताने जा रहा हूं आपको। सबसे पहली बात तो यह है, कान्हडदेव चौहान के समय कान्हडदेव प्रबंध नाम का जो ग्रंथ लिखा गया था पद्मनाभ के द्वारा, कान्हडदेव प्रबंध और वीरमदेव सोनगरारी वात, वीरमदेव सोनगरारी वात, ये जो दोनों ग्रंथ लिखे गए, इन दोनों ग्रंथों के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण क्यों किया, इन दोनों ग्रंथों के अनुसार ऐसा, ऐसा बताया जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ अट्ठानवे ईस्वी के अंदर और अपने सेनापति उलुग खां और नुसरत खां, उलुग खां और नुसरत खां, इन दोनों को गुजरात अभियान के लिए भेजा। और गुजरात में भी विशेषकर कहां पर, गुजरात में जो सोमनाथ मंदिर है उस सोमनाथ मंदिर को लूटने और सोमनाथ मंदिर गुजरात को जीतने और सोमनाथ मंदिर को लूटने के लिए इन दोनों के नेतृत्व में सेना भेजी। अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात जाने के लिए राजस्थान के जालौर होते हुए जाने वाले मार्ग जो था उस मार्ग को चुना और अलाउद्दीन खिलजी ने कान्हड़देव से जालौर में से अपनी सेना गुजरने की अनुमति मांगी। कहते हैं कान्हड़देव ने मना कर दिया कि मेरी सीमा में से खिलजी की सेना नहीं जा सकती। तो उलूग खां और नुसरत खां इन दोनों ने अपनी सेना को और ये सिरोही होते हुए अर्थात मेवाड़ रियासत में से होते हुए और उसकी सेना चली जाती है। सेना जब वापस आई तो वापस आ, आते समय और उलूग खां और नुसरत खां दोनों की सेना है वो गुजरात में जा करके गुजरात के सोमनाथ मंदिर को लूट करके और वहाँ से सोमनाथ मंदिर की मूर्तियाँ सोने से बनी हुई थी, सोने की मूर्तियों को तोड़ करके लूट करके उलूग खां और नुसरत खां की दोनों की सेना गुजरात से वापस आ रही थी। और वापस आते हुए रास्ते में और वो जालौर की सीमा में से गुजरे, जालौर की सीमा में से गुजर गए और रास्ते में अपने लूटे हुए माल का जो वो बंटवारा भी कर रहे थे। तभी कान्हड़देव ने और अपने विश्वस्त सैनिक जेता और देवड़ा, ये नाम याद रखना, दो सैनिकों की ये महत्वपूर्ण जोड़ी जेता और देवड़ा नाम के उसके मंत्री थे, उसके सेनापति थे। किसके? कान्हडदेव चौहान के। कान्हडदेव चौहान ने जैता और देवड़ा इन दोनों को भेजा। अलाउद्दीन खिलजी की जो सेना थी उस सेना की वस्तु स्थिति देखने के लिए भेजा। देवड़ा और जैता जब गए तो खिलजी की सेना अपने लूटे हुए माल का बंटवारा कर रहे थे। देवड़ा ने वापस आकर के कान्हड़देव को बताया कि इस समय अपने को दुश्मन के ऊपर आक्रमण कर देना चाहिए और कान्हड़देव ने वैसा ही किया। उस रात के समय उलूग खां और नुसरत खां की सेना के ऊपर उसने आक्रमण किया। आक्रमण के दौरान उलूग खां और नुसरत खां की सेना अचानक हुए उस आक्रमण से कान्हड़देव की सेना का सामना नहीं कर सके और वो अपनी जान बचा करके भाग गए। कान्हड़देव ने उस सोमनाथ की मंदिर की जो मूर्ति के जो टुकड़े, जो सोने से बनी हुई मूर्ति थी, उस मूर्ति के टुकड़े जो उलूग खां की सेना लूट करके लाई थी वो टुकड़े भी वहीं रह गए। कान्हड़देव ने उन टुकड़ों को ले जा करके जालौर जिले के अंदर सराणा गांव में ले जा करके और पांच शिव मंदिरों में उसको स्थापित करवाया। जब इस बात का पूरा पता लगा अलाउद्दीन खिलजी को, तो कहते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने कान्हडदेव चौहान के ऊपर आक्रमण करने के लिए सेना भेजी। अर्थात कान अलाउद्दीन खिलजी का जालौर पर आक्रमण करने का एक कारण तो यह है, जिसका स्रोत कान्हड़देव प्रबंध और वीरमदेव सोनगरारी वात ये ग्रंथ है। अब दूसरा कारण, जालौर पर आक्रमण करने के इतिहास में तीन कारण बताए गए हैं कि कौन-कौन से कारणों से उसने जालौर के ऊपर आक्रमण किया। दूसरा कारण वो ये है, मुहणोत नैणसीरी ख्यात। मुहणोत नैणसीरी ख्यात जिसकी रचना की थी मुहणोत नैणसी ने, और वास्तव में मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है, क्योंकि उसने मुहणोत नैणसी राठौड़ों के दरबार में रहता था, लेकिन अन्य जितने भी राजवंश थे उन सब का भी उसने मुहणोत नैणसी ख्यात में उसने वर्णन कर दिया। जैसे अबुल फजल ने विश्व के प्रमुख देशों के, के इतिहास का वर्णन किया, उसी प्रकार से उसने किया। तो मुहणोत नैणसी ख्यात में उसने बताया है कि एक बार 1305 ईस्वी के अंदर, कब की बात है, 1305 ईस्वी के अंदर अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी ने और अपना एक सेनापति भेजा आइन उल मुल्क मुल्तानी। आइन उल मुल्क मुल्तानी नाम का एक सेनापति था अलाउद्दीन खिलजी का। इसको 1305 के अंदर जालौर पर आक्रमण करने के लिए भेजा। इस बात की जानकारी मुहणोत नैणसी ख्यात अर्थात मुहणोत नैणसी इस बात का समर्थन करता है। आइन उल मुल्क मुल्तानी 1305 में आया और कहते हैं कि मुल्क की सूझबूझ से और कान्हड़देव और खिलजी इन दोनों के बीच में संधि हो जाती है, दोनों के बीच में संधि हो जाती है। और संधि स्वरूप कान्हड़देव प्रबंध, कान्हड़देव प्रबंध ग्रंथ में तो इस बात का वर्णन नहीं है, लेकिन मुहणोत नैणसी ख्यात के अनुसार बता रहा हूं मैं, कान्हड़देव ने खिलजी के साथ में संधि कर ली, खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली और कान्हड़देव है वो खिलजी के दरबार में आने जाने लग गया।
कान्हडदेव खिलजी के दरबार में आने जाने लग गया और खिलजी खुश हो गया कि मैंने हिंदुस्तान के सारे शक्तिशाली राजपूत राजाओं को अपने कब्जे में कर लिया। एक दिन खिलजी ने अपने दरबार के अंदर बातों ही बातों में कह दिया कि हिंदुस्तान का कोई भी हिंदू शासक मुझे चुनौती नहीं दे सकता। तब कान्हडदेव ऐसी बात को सहन नहीं कर पाया और कान्हडदेव ने अलाउद्दीन खिलजी को युद्ध करने की चुनौती दे करके और वहां से जालौर आ गया। इस प्रकार से अलाउद्दीन खिलजी का भरे दरबार में अपमान हुआ। तब खिलजी ने कान्हडदेव को दंडित करने के लिए आक्रमण किया। दूसरा कारण यह बताया जाता है, किस ग्रंथ के अनुसार? मोहनोत नैण श्री ख्यात बताता है। तीसरा एक कारण और है, वो भी बताने जा रहा हूं मैं, जिसका समर्थन करता है इतिहासकार फरिश्ता। इतिहासकार फरिश्ता जो था, इतिहासकार फरिश्ता बताता है, और फरिश्ता ने मोहनोत नैण श्री ख्यात के जो स्रोत हैं उन्हीं के अनुसार इसकी व्याख्या करता है। फरिश्ता के अनुसार जब अलाउद्दीन खिलजी और कान्हडदेव के बीच में संधि हो गई, जब कान्हडदेव है वो खिलजी के दरबार में आने जाने लग गया, खिलजी के दरबार में जाने लग गया। कान्हडदेव है, कान्हडदेव का एक पुत्र था जिसका नाम था वीरमदेव, और ये वीरमदेव और कान्हडदेव, कान्हडदेव और वीरमदेव ये दोनों खिलजी के दरबार में आते जाते थे। ध्यान से सुनना और सारी बातों को याद रखना। वीरमदेव और कान्हडदेव ये दोनों खिलजी के दरबार में आते जाते थे, फरिश्ता के अनुसार और मोहनोत नैण श्री ख्यात के अनुसार। जब वीरमदेव भी उसके दरबार में जाता था तो अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री जिसका नाम था फिरोजा, और फिरोजा ने क्या किया, कान्हडदेव का पुत्र जो वीरमदेव जो था उसकी योग्यता और जालौर के शक्तिशाली राजघराने को देखते हुए फिरोजा और वीरमदेव के साथ में विवाह करना चाहती थी। अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री फिरोजा वीरमदेव के साथ में विवाह विवाह करना चाहती थी। जब इस बात का पता खिलजी को चला तो खिलजी ने पहले तो अपनी पुत्री फिरोजा को समझाया। फिरोजा ने जब इनकार कर दिया कि नहीं, मैं वीरमदेव के साथ में शादी करूंगी, खिलजी ने वीरमदेव को समझाया और वीरमदेव को फिरोजा के साथ शादी करने के लिए खिलजी ने दबाव बनाया। तो ऐसा कहा जाता है वीरमदेव एक मुस्लिम लड़की के साथ में विवाह नहीं करना चाहता था और वीरमदेव वहां से निकल करके किसी न किसी प्रकार से कहां आ जाता है, जालौर आ जाता है।
अब ये जालौर आ गया। जालौर आने के बाद में खिलजी ने अपनी पुत्री फिरोजा को और सेना सहित कहाँ भेजा? जालौर भेजा। फिरोजा जालौर आई। जालौर आकर के फिरोजा कान्हडदेव चौहान से मुलाकात की और कान्हडदेव चौहान को कहा कि आपके पुत्र वीरमदेव के साथ में शादी करना चाहती हूँ। कान्हडदेव ने फिरोजा का आदर सत्कार किया, लेकिन अपने पुत्र वीरमदेव के साथ में विवाह करने के लिए उसने मना कर दिया कि ऐसा नहीं कर सकते। तब कहते हैं कि फिरोजा तो वापस दिल्ली चली गई। दिल्ली जाने के बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, फिरोजा की एक धाई थी, उस धाई को सेना सहित भेजा कि तुम जाओ। तो उसकी धाई सेना सहित जालौर पहुंचती है। जालौर जब पहुंची तो इस धाई की सेना और वीरमदेव की सेना के बीच में युद्ध होता है। किस किस के बीच में? फिरोजा की धाई जो सेना लेकर के आई उसके और वीरमदेव की सेना के बीच में युद्ध होता है। और युद्ध के दौरान कहते हैं कि वीरमदेव मारा गया। वीरमदेव जब मारा गया तो उसकी धाय के सैनिकों ने वीरमदेव के कटे हुए शीश को लेकर के दिल्ली पहुंच गए और दिल्ली जाकर के वीरमदेव के कटे हुए शीश को फिरोजा को दे दिया। फिरोजा ने वीरमदेव के कटे हुए शीश का आदर सत्कार के साथ में अंतिम संस्कार किया और अंतिम संस्कार करने के बाद में फिरोजा खुद यमुना नदी में छलांग लगा करके आत्महत्या कर ली। इस प्रकार से वीरमदेव की वजह से अपनी पुत्री की आत्महत्या करने के कारण अलाउद्दीन खिलजी और ज्यादा आग बबूला हो गया। तो इस कारण अलाउद्दीन खिलजी ने जालौर के ऊपर आक्रमण किया। आगे उसने जो आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी, उसके अंदर प्रसिद्ध इतिहास प्रसिद्ध एक तो सिवाना का युद्ध होता है और एक जालौर का प्रसिद्ध युद्ध होता है। सिवाना का युद्ध 1308 ईस्वी में होता है, जालौर का युद्ध 1311 ईस्वी में होता है। ये दोनों युद्धों के बारे में हम अगली कक्षाओं में छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट करके हम इसका अध्ययन करेंगे, जो हम आगे की कक्षाओं में पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।